जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। godfather godfather चिरंजीवी और salman khan की मच अवेटेड मूवी बन गई थी जब ये बात निकलकर सामने आई थी कि salman khan इस मूवी में कैमियो रोल करने वाले हैं। प्लस godfather की कहानी मोहनलाल की ही आई ल्यूसीफर की रीमेक टाइप की बताई जा रही है। तो ऐसे में ल्यूसीफर जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी हिट मूवी थी, उसका एक और संस्करण बनाया जाना, उसका रीमेक बनाया जाना, जिसमें कि एक और बड़े स्टार चिरंजीवी हैं, तो ऑब्वियस सी बात है ये एक पुराना मसाला नए पैकेट में टाइप की कहानी बन चुकी थी। ऐसे में पब्लिक यही उम्मीद कर रही थी कि भाई ये मूवी काफ़ी अच्छी बनकर निकलेगी, लेकिन ये मूवी ऑल इन ऑल सिर्फ और सिर्फ स्लो मोशन से भरी हुई निकली। स्लो मोशन जो कि आजकल हम लोग रील्स पे, इंस्टाग्राम के ऊपर या फिर वो मौज वगैरह में जो शॉर्ट वीडियो बनते हैं उनमें अक्सर देखते हैं कि हर कोई कहीं से भी आ जाकर सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट वीडियोस में स्लो मोशन बना के डाल देता है और लाखों लाइक पा लेता है। शायद मेकर्स ने भी यही सोचा होगा कि बड़े पर्दे पर हमको इंस्टाग्राम की रील बनानी है और हर एक चीज़ में स्लो मोशन घुसाना है। मतलब salman khan का जो गाना स्लो मोशन आया था उसमें भी इतने गाने इतने स्लो मोशन नहीं थे जितने कि godfather में आपको स्लो मोशन देखने के लिए मिलेंगे। अपार्ट फ्रॉम this, इस मूवी में कहानी के नाम पर वही सब कुछ है जो कि होना चाहिए था ल्यूसीफर में। मतलब ल्यूसीफर में जो भी कुछ चीज़ें थी उन सभी चीज़ों को यहाँ पर ब्लेटेंटली कॉपी किया गया है। अब ऑब्वियस सी बात है, रीमेक है तो कॉपी तो किया ही जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ सबसे अच्छी हुई है वो ये है कि यहाँ पर salman khan का तड़का लगा दिया गया, क्योंकि चिरंजीवी अकेले इस मूवी के फ्लॉप होने का जो ठीकरा था वो अपने सर पर शायद नहीं ले पाते, तो अब इसमें salman khan को भी थोड़ा बहुत दोष दिया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर एक और नोटेबल थिंग ये है कि एक समय था जब बॉलीवुड वाले बिल्कुल भी भाव नहीं दिया करते थे साउथ वालों को, और आज की डेट में आप देखिए कि बॉलीवुड वाले जो है वो साउथ की मूवीज़ में कैमियो करते हुए नजर आ रहे हैं। चाहे हम salman khan की बात कर लें, अजय देवगन की बात कर लें, आलिया भट्ट की बात कर लें, मतलब ये लोग सब क्या कर रहे हैं, ये लोग कैमियो ही तो कर रहे हैं ना कहीं के। और इस मूवी में भी salman khan का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है, बिल्कुल थोड़ा सा ही रोल है। ये पूरी मूवी चिरंजीवी के ही इर्द गिर्द बनी हुई है। ल्यूसीफर एक पॉलिटिकल ड्रामा थी और कुछ वैसा ही यहाँ पर भी तड़का लगाया गया है। हालांकि godfather को लेकर कई सारे पॉजिटिव रिव्यूज़ भी सामने आ रहे हैं, लेकिन शायद ये पॉजिटिव रिव्यू देने वाले लोग वही लोग हैं जिनको कि इंस्टाग्राम पर या फिर, अ, मौज ऐप पर स्लो मोशन जो वाले वीडियो होते हैं वो काफ़ी पसंद आते हैं। salman khan ने एक और काम बहुत अच्छा किया था और वो ये था कि इन्होंने मूवी रिलीज होने के ठीक पहले बता दिया था कि भैया इन्होंने इस मूवी में काम करने का मेकर से कोई पैसा नहीं लिया। इससे salman khan ने एक तीर से दो निशाने लगाए। पहला तो ये कि अगर मूवी फ्लॉप होती है तो वो तो साफ कह देंगे कि भैया हमने तो कोई पैसा नहीं लिया, तो हमको जैसा पैसा दिया गया हमने वैसे ही काम किया, क्योंकि उनके काम को देखकर साफ तौर पर समझ में आ रहा है कि उन्होंने इस मूवी में बिल्कुल भी ढंग का काम नहीं किया। दूसरी बात, इस मूवी में फ्री में काम करके उन्होंने साउथ में थोड़ी बहुत तो फ्री की पब्लिसिटी पा ही ली। भाई चिरंजीवी की अगर हम बात करें तो वो मेगा स्टार है और एक जनरेशन के नहीं बल्कि 2 से 3 जनरेशन के मेगा स्टार बन चुके हैं। तो ऐसे में पब्लिक उनको देखने जरूर जाएगी, भले ही ये मूवी हिट ना हो, लेकिन जैसे आचार्य के साथ हुआ था कि शुरू के 2-3 दिन तो काफ़ी लोग गए थे देखने, 140 करोड़ में बनी मूवी भले ही 75 करोड़ रुपए कमा पाई थी, लेकिन वो उसने 2 से 3 दिन 4 दिन में ही कमा लिए थे। तो ऐसे में चिरंजीवी की पॉपुलैरिटी का अगर थोड़ा बहुत फायदा उठाना था तो salman khan ने उठा लिया है और फ्री फोकट की उनको पब्लिसिटी मिल गई। भले ही चिरंजीवी को फ्री फोकट में उतने स्क्रीन्स नहीं मिलेंगे हिंदी पट्टी में जितने कि उनको salman khan से मिलने की उम्मीद रही होगी, लेकिन हाँ यहाँ पर गिव एंड टेक वाला मामला है तो थोड़ा बहुत फायदा तो सलमान को भी हो गया होगा। अपार्ट फ्रॉम that बात करें इस मूवी की फिजिक्स की, तो देखिए, salman khan जहां हो वहां पर फिजिक्स को आप बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि ये इनका आर्ट्स और साइंस वाला नाता है। तो salman khan ने इसमें भी कुछ वैसा ही किया है, कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही छोटे दिखाने के चक्कर में वीएफएक्स का भरपूर इस्तेमाल किया गया है और उसके बाद भी वो जवान दिखाई दिए नहीं। तो ऐसे में salman khan के लिए ये मूवी अंतिम द फाइनल ट्रुथ के बाद एक और ऐसी भयावह टाइप की मूवी निकलकर सामने आई है जो कि शायद पब्लिक को उतनी पसंद ना आए। हालांकि पहले दो दिन जैसे कि लाइगर ने किया था कि पहले दो दिन दिन में का, दो दिन काफ़ी अच्छा बिजनेस किया था और उसके बाद मूवी ने जब नीचे का रास्ता देखना शुरू किया था क्योंकि माउथ पब्लिसिटी बहुत नेगेटिव हुई थी, उसके बाद वो कभी उठ ही नहीं पाई थी। तो वैसी ही कुछ उम्मीद इस मूवी मतलब godfather से भी लगाई जा रही है। लेकिन हाँ, अब जैसा कि हम लोग जानते हैं साउथ इंडस्ट्री से बम्पर कमाई शुरू के दो तीन दिन में ही हो जाती है, तो उम्मीद है कि भाई ये मूवी भी कमा लेगी। और वैसे भी इसको पी एस वन का तो टक्कर मिल ही रहा है, पी एस वन और साथ साथ कांतारा भी अब तो लाइन में आ गई है, क्योंकि ये एक पैन इंडिया मूवी, इसलिए मैं इन दोनों मूवीज़ का नाम ले रहा हूँ। तो पी एस वन और कांतारा दोनों ही इस मूवी को टक्कर देंगे क्योंकि दोनों की माउथ पब्लिसिटी काफ़ी अच्छी है और पी एस वन ने तो दुनिया भर में दो सौ सत्तर करोड़ रुपए ग्रॉस कलेक्शन भी कर लिया है। तो ऐसे में कोई छोटा मोटा मुकाबला नहीं है, काफ़ी बड़ा मुकाबला होने वाला है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो फिलहाल नहीं। जय हिंद, जय भारत।